हेलो फ्रेंड्स आपका हमारे यूटूब के चैनल को स्वागत है तो आज हम बच्चे हुए कपड़ों से डोल्मिट बनाने जा रहे हैं तो डोल्मिट बनाने के लिए मैंने 4x4 के साइज का कपड़ा ले लिया है और इसी के साइज से हम बाकी के कपड़े भी निकाल लेंगे तो जैसा कि आप देख सकते कि मैंने 4x4 के सारे कपड़े काट लिये हैं अब हम इसको सिलाई लगाने के लिए कपड़े को मोड़ते हैं अब मैंने कपड़े को मोड़ लिया अब हम इस पर सिलाई लगाएंगे अब डोर्मेट बनाने के लिए मैं एक कपड़े को गोल अकार में काट ली हूँ और अब इसके साइड किनारी पर सिलाई भी लगादी हूँ और अब हम इस पर वो जो लड़िया मैंने सिल के तर्यार की थी उसे लगाएंगे अब बनाने अब हम इस पर वो जो लगाएंगे लगाएंगे बड़ानोंने लोगानों आती है झाल झाल तो हमारा डोर्मी टप बन के एकदम तयार हो गया है आप देख सकते हैं देखने में कितना सुन्दर लग रहा है और इसके पीछे भी मैंने काफी अच्छा से लाई लगा है जिससे कि देखने में गंदा नहीं लग रहा है और अगर हम चाहें तो इसके उपर से कोई अच्छा सा कपरा भी लगा सकते हैं देखने में जिससे और भी यह सुन्दर हो जाएगा तो हमारा डोर्मी टप बन के रेडी है तो हमारा डोर्मी टूब बन के रेचर है